हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो कमेंट्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि हमें पता चल सके कि आपकी प्रेगनेंसी काफ़ी अच्छी चल रही है। जैसे कि आप सभी को पता है कि जो व्रत सावित्री की पूजा है वो सामने है, यानी कि बहुत ही सामने है, जल्द ही पूजा आने वाली है। तो इस समय गर्भवती महिला को बहुत ज़्यादा मन में सवाल आ रहे हैं कि व्रत सावित्री के दिन हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है उनके मन में बहुत सारे सवाल आते ही हैं, क्योंकि जो पहली बार व्रत कर रहे हैं और प्रेग्नेंट भी है, गर्भवती भी है, तो उनको व्रत करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, गर्भवती को क्या नहीं करना चाहिए वट सावित्री के दिन, वो भी मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगी। भूल कर भी आपको एक गलतियां नहीं करना है वट सावित्री को दिन यदि आप प्रेग्नेंट है तो बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये भी मैं बताऊंगी कि यदि आपका पूजा यानी पहले से आप कर रहे हैं वट सावित्री और आप गर्भवती है तो उस समय आपको क्या करना चाहिए, क्या नियमों का पालन करना चाहिए ताकि आप और आपका बेबी बिल्कुल हेल्दी रहे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको मैं पहले ही अपडेट देती रहती हूँ, प्रेगनेंसी से जुड़ी हर बातें बताती रहती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जिन महिलाओं का पहली बार जिन महिलाओं का पहली बार यह व्रत है वट सावित्री का और वह गर्भवती भी है, तो आप ध्यान से सुनिएगा। यदि आप गर्भवती है और आपका यानी कि फर्स्ट बार ये पूजा आप शुरू करने जा रहे हैं तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है। यदि आप चाह रहे हैं कि आपको पूजा आ, मतलब आप करना चाहें लेकिन आप फर्स्ट बार उठाना चाह रहे हैं, पहले से आप कोई पूजा नहीं कर रहे, तो मेरा मानिए तो आप यदि फर्स्ट बार पूजा करना चाह रहे हैं, आप गर्भवती भी है, तो आपको पूजा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके लिए बेबी बहुत ज़्यादा मायने है, क्योंकि आपको बेबी का अभी बहुत ज़्यादा केयर करना है, गर्भवती है तो इस समय आपको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। यदि आप पहले से पूजा करते रहते तो इसका हम उपाय कर सकते थे, लेकिन आप फर्स्ट बार जब पूजा स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप प्रेग्नेंट हैं तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप अगले बार कर सकते हैं पूजा के पहले आप अपना ख्याल रखिए, बेबी का ख्याल रखिए। चलिए अब बात करते हैं कि जो यानी कि प्रेग्नेंट है और पहले से पूजा करते हैं और इस समय मतलब जब पहले से पूजा करते हैं तो जाहिर सी बात है कि अगला पूजा भी उनको करना ही होगा, तो उस समय उनको क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, भूलकर भी एक गलतियां नहीं करना है, वरना आपको पछताना पड़ सकता है। तो इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिएगा, अभी मैं जो बातें आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि उसमें बिल्कुल आप मिस मत कीजिएगा। देखिए, इस समय आपको यानी कि वट जो होता है जिसका हम परिक्रमण करते हैं उसको आपको परिक्रमण नहीं करना है वट को। यदि आप गर्भवती है तो पूजा नॉर्मली कर सकते हैं, सब चीज़ कर सकते हैं, लेकिन वट को आपको परिक्रमण फेरा नहीं लगाना है, वर्जित है। गर्भवती महिला को बिल्कुल भी वट को फेरा नहीं लगाना चाहिए, यह अच्छा नहीं माना जाता है हमारे शास्त्रों के अनुसार। तो आप यदि आप प्रेग्नेंट है तो फेरा मत लगाइएगा। इस समय आप जूस वगैरह ले सकते हैं, खाने के फल फ्रूट ले सकते हैं, क्योंकि आप प्रेग्नेंट हैं तो इस समय आपको ज़्यादा कैलोरी की ज़रूरत पड़ती है। आप ज़्यादा देर तक भूखे नहीं रह सकते हैं, पानी नहीं, पानी के बगैर नहीं रह सकते हैं, तो लिक्विड वाली चीज़ें कोशिश कीजिए लेने की। यदि आपका घर में वर्जित है, सभी लोग पूजा पाठ करके ही मतलब कि फल वगैरह खाना खाते हैं, तो आप भी पूजा पाठ सुबह जल्दी कर लीजिए, उसके बाद आप जूस वगैरह फल वगैरह ले सकते हैं, क्योंकि ये फल वगैरह लेना वर्जित नहीं है, क्योंकि बेबी का आप गर्भवती है तो इस समय आपके सारे माफ़ होते हैं, क्योंकि आपका गर्भ में पल रहा एक शिशु है, तो भगवान सबसे पहले आप शिशु का ख्याल रखेंगे तो इससे बड़ा पुण्य आपके लिए क्या हो सकता है। तो आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से ऐसे पूछ ले, लेकिन मैं बता दूं मेरे यहाँ तो ऐसे ही होता है और शास्त्रों के अनुसार भी ऐसा ही माना गया है कि पहले अपना बेबी का गर्भ में पल रहा शिशु का ध्यान रखना चाहिए। Thanks for watching.